जय हिंद एवरीवन। डब्ल्यूटीओ की थर्टींथ ministerial conference जो हुई Abu Dhabi में 26 से 29 फरवरी तक, उसके अपने आप में काफी मिक्स्ड सक्सेस रेट रहा। अब मिक्स्ड सक्सेस रेट इसे इसलिए कहा जा सकता है क्योंकि काफी ऐसे मुद्दे थे जो अनरिजॉल्व्ड रह गए, और उसी के साथ साथ आप ये देख सकते हैं कि इसी उम्मीद में कि रिजोल्यूशन कुछ नतीजों तक पहुंच सके, एक दिन एक्स्ट्रा बढ़ाया भी गया, बट उसके बावजूद भी आप देख सकते हैं कि काफी मुद्दे अनसुलझे रह चुके थे। So this 13th ministerial conference of the WTO saw a mix of agreements and unresolved issues amongst its members. तो आप देख सकते हैं कि कितने कंटेंशियस इश्यूज जो हैं वो यहां पर डिस्कस किए जा रहे हैं, और ग्लोबल ट्रेड डिस्कशंस में अब कितना महत्वपूर्ण बनता जा रहा है भारत और उसके दूसरे देशों से संबंध। अब अगर बात की जाए तो यहां पर कुछ लोगों का यह तक कहना है कि भारत ने एक अपना जो स्ट्रॉन्ग एक स्टैंड बना के रखा, वो कई मामलों में भारत की जो स्ट्रॉन्ग डिप्लोमेसी है उसे रिफ्लेक्ट तो करता है, पर क्या ये ट्रेड नेगोशिएशंस में और ट्रेड डिस्कशंस में भी सक्सेसफुल रहेगा? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जिसकी बात करें तो वो अगर उरुग्वे राउंड ऑफ कॉन्फ्रेंस जिससे उसे स्थापित किया गया था, और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो इंटरनेशनल ट्रेड एग्रीमेंट्स को एडमिनिस्टर करता है और एक फोरम है हर प्रकार के इंटरनेशनल ट्रेड नेगोशिएशंस के लिए, ट्रेड डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करने के लिए, और नेशनल ट्रेड पॉलिसी जो है उन्हें रिव्यू भी करता है। अब ऐसे मौके पर आप ये देख सकते हैं कि ये जो ministerial कॉन्फ्रेंसेस हैं, ये ministerial कॉन्फ्रेंसेस एक सबसे बड़ी डिसीजन मेकिंग बॉडी है। ठीक, तो डब्ल्यूटीओ की सबसे बड़ी जो डिसीजन मेकिंग बॉडी है उस, उसे हम लोग ministerial कॉन्फ्रेंसेस कह सकते हैं, और यह भी कहा जा सकता है कि सबसे बड़ा एक वो ट्रेड के लिए डिस्कशन करने का फोरम है। WTO which has got 164 members, it accounts for 98% of the world trade. और आप यहां पर देख सकते हैं कि काफी इस कॉन्फ्रेंस में कुछ जो नए मेंबर्स हैं उन्हें भी डब्ल्यूटीओ में एंट्री दी गई, और इसके साथ साथ आप ये देख सकते हैं कि जो टॉप डिसीजन मेकिंग बॉडी है ministerial conference, जो हर दो साल में बैठक करती है, तो उम्मीदों के अनुरूप वो कुछ सफल नतीजों तक नहीं पहुंच सकी। तो यहां पर अगर हम शुरुआत करते हैं तो चलिए देखते हैं अब क्या-क्या चीजें यहां पर रही जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की थर्टींथ ministerial conference में देखी गई। india का क्या एजेंडा था, उससे पहले किन-किन चीजों पर उम्मीदें रखी गई और क्या नतीजे निकले, उन सभी को हम लोग आज की इस वीडियो में डिटेल में देखने वाले हैं। अब भारत को रिप्रेजेंट किया गया आ, हमारे जो मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स हैं श्री पीयूष गोयल जी, उनके द्वारा। तो यहां पर पीयूष गोयल जी आ, का स्टांस या फिर ये कह लें कि भारत का जो स्टांस रहा था, that was a tough face, okay. और हर प्रकार से भारत ने अपनी जो फार्मर्स की नीति थी या फूड सिक्योरिटी की बात करें, उसे बचाए रखना ही अपनी सबसे बड़ी प्रायोरिटी यहां पर रखा था। कुछ देश जैसे थाईलैंड, उनसे एक मौके पर कन्फ्रंटेशन की स्थिति भी यहां पर आ चुकी थी। But all in all this thirteenth ministerial conference is a major respite for Indian farmers, wherein India stood strongly for its farmers and lobbied for the reduction in domestic support to agriculture during this conference. Clear? तो कई मौके ऐसे भी रहे जहां पर जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, ठीक है, उनसे एक कंफ्रंटेशन की स्थिति जो थी वो पैदा हो चुकी थी, ठीक है। और यहां पर हर प्रकार से जो भारत का रुख रहा, भारत का जो रवैया रहा, उन्होंने कहा कि हमें जो आ, हमारे किसान हैं, फार्मर्स हैं, उनके हितों को सुरक्षित रखना है, चाहे डिप्लोमेटिक लेवल पर हमें किसी भी प्रकार से दूसरे देशों से कुछ खराब डिप्लोमेटिक टर्म्स क्यों ना यहां पर सहना पड़े, ठीक है। अब थर्टींथ ministerial conference की अगर हम बात करें तो ये कंक्लूड हो गई, इसमें तकरीबन आ, दो दिन एक्सटेंड करने की बात भी की गई, ठीक है। और यहां पर Abu Dhabi डिक्लेरेशन जो था उसे सैटरडे को एक्सेप्ट कर लिया गया। पर कुछ महत्वपूर्ण मुद्दे जैसे फिशरीज, एग्रीकल्चर जो है, उनमें अपनी फार्मर फ्रेंडली पॉलिसीज को बचाने के चक्कर में उनके ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस जो थे वो नहीं लिए जा सके। और जैसा कि मंत्री पीयूष गोयल साहब का कहना था, उन्होंने कहा, उन्होंने बहुत क्लियरली यहां पर मेंशन किया that our objective was that our farmers and our fishermen should not face any kind of harm और क्राइसिस। ओके, तो ऐसे किसी भी प्रकार के डिसीजन मेकिंग को वो यहां पर अवॉइड करना चाहते थे। तो अगर कहा जाए तो कहीं ऐसा तो नहीं था कि रिसेंटली ऑनगोइंग फार्मर्स प्रोटेस्ट जो है उसे इलेक्शन से पहले और एग्रीवेट होने से बता, बचा लिया गया, या फिर यह कहें कि ये मूलभूत से भारत के जो सिद्धांत है उन्हीं सिद्धांतों को ध्यान में रखते हुए डिसीजन जो है वो लिया गया है। डेवलपिंग कंट्रीज जो थी वो डिमांड कर रही थी कि india कुछ ऐसे पॉलिसी चेंजेस लेकर आए जो यहां पर फार्म प्रोड्यूस में, ठीक है, उन्हें भी इजी मार्केट एक्सेस दे सके। थाईलैंड ने एक प्रकार का इल्जाम ये लगाया कि जो india की पॉलिसीज है ये एक प्रकार से एक मोनोपोलिस्टिक मार्केट को यहां पर प्रमोट कर रही है, ठीक। और यहां पर जो दूसरे देश थे उनका कहना था कि जो डोमेस्टिक सपोर्ट है प्राइसेस उनमें थोड़ा सा रिडक्शन किए जाने चाहिए, ठीक। और किसी भी प्रकार से यहां पर जो और महत्वपूर्ण मुद्दे हैं जैसे food security, minimum support price, public stock holdings, इनके ऊपर भी कुछ ठोस डिसीजन लिए जाने चाहिए। ठीक, तो चलिए अब इस वीडियो में देखते हैं कि क्या-क्या चीजें यहां पर, क्या-क्या मुद्दे थे जिनके ऊपर डिसीजन लिए गए और कौन से ऐसे मुद्दे थे जो अनरिजॉल्व्ड रह गए। अब सबसे पहले कि ये जो ministerial conference 13 थी, इसकी शुरुआत से पहले एक क्या रवैया यहां पर रखा गया था वो समझना जरूरी है। ठीक, तो यहां पर ministerial conference में आप ये देख सकते हैं कि इस ministerial conference से पहले कोमोरोस और तिमोर लास्ते को यहां पर मेंबरशिप दे दी गई। क्लियर? सो कोमोरोस और तिमोर लास्ते जो है उन्हें यहां पर मेंबरशिप जो है वो दे दी गई और उनके साथ साथ एक आ, जो लिबरल एटीट्यूड दिखाया दिखाई पड़ा towards the least developing countries, that was also a welcoming step. Clear? तो यहां पर स्पेशल सेरेमनी जो थी वो 26 ऑफ फरवरी को ऑर्गेनाइज कराई गई। ठीक है, और यहां पर जो रेस्पेक्टिव गवर्नमेंट्स थी उन्होंने इसे एक बहुत हिस्टोरिक डे कहा कि जब लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज जो हैं उन्हें हिस्सा बनाया जा रहा है तो वो भी एक सिग्निफिकेंट स्टेप है। ठीक है, और इन देशों में पॉलिटिकल रिफॉर्म्स, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स को बढ़ावा देने वाला ये कदम जो है वो उठाया गया है। दूसरी तरफ अगर हम india के एजेंडे की बात करें, सो फूड सिक्योरिटी इश्यूज यहां पर शुरुआत से india के एजेंडे में थे। ज्वाइंट सपोर्ट इनिशिएटिव्स और plurilateral agreements, agricultural reforms, WTO reforms, fishery subsidies, extension of custom duties, moratorium on e commerce trade and barriers to trade. Clear? इसके साथ साथ यहां पर ministerial स्टेटमेंट जो थी वो ministerial conference 13 में आ, भी जारी की गई, which outlined concrete action to tackle the plastic pollution. Clear? तो इन सभी मुद्दों के ऊपर जो डिसीजन थे वो इस प्रकार से लिए गए। ठीक, अब भारत में अगर हम फूड सिक्योरिटी इश्यूज की बात करें तो यहां पर india ने जो पब्लिक स्टॉक होल्डिंग है, ठीक है, पब्लिक स्टॉक होल्डिंग प्रोग्राम जो है india ने उसके ऊपर काफी स्ट्रेस जो है वो दिया गया है। Okay, and India has stressed the need for public stock holding for its large vulnerable population and wants a permanent solution from the ministerial conference. Clear? तो यहां पर food procurement, stock holding, distribution जो है वो भारत में भारत की फूड सिक्योरिटी स्ट्रेटजी के लिए बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे हैं। क्लियर? अब आगे अगर बढ़ते हैं तो और क्या क्या डिसीजन लिए गए। So new discipline on goods regulatory practice for service trade had has entered into force. Clear? तो यहां पर एक जो महत्वपूर्ण डिसीजन जो है वो भी ले लिया गया है। क्लियर? तो यहां पर जैसे सबसे पहले शुरुआत में 26 को जो मिनिस्टर्स थे उन्होंने यहाँ पर तिमोर और कोमोरोस की मेंबरशिप को अप्रूव किया और उसके साथ साथ यहाँ पर जो इनफॉर्मल ग्रुप है, ठीक है, उन्होंने भी अपनी फर्स्ट ministerial conference में पार्टिसिपेट किया था। ठीक, यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि a new discipline on goods regulatory practice for service trade has come into force. So now the entry into force of new disciplines on services domestic regulation was announced at the 13th ministerial conference on 27th of February, and this is expected to lower trade cost by over 125 US, uh, 125 US uh, billion US dollar. Clear? तो ये भी एक काफी बड़ा डिसीजन लिया गया है जो ट्रेड कॉस्ट जो है उसे काफी हद तक यहां पर कम कर देगा। ठीक, next is Philippines has formally accepted the agreement on fisheries subsidies. Clear? तो ये एक ट्रेड एनवायरनमेंट को बूस्ट देते हुए, ठीक है, आप ये देख सकते हैं कि ये डिसीजन लिया गया। ठीक है, जैसे यहां पर अगर हम इससे रिलेटेड पिछले डिसीजन की भी बात करें, ठीक है, तो यहां पर डब्ल्यूटीओ के डायरेक्टर जनरल नगोजी ओकोन्जो जो हैं, ठीक है, उन्होंने यहां पर सभी जो पार्टिसिपेटिंग मेंबर्स हैं, ठीक है, उनके साथ एक प्रकार से जॉइंट इनिशिएटिव लिए हैं सर्विस डोमेस्टिक रेगुलेशंस के ऊपर। क्लियर? इसी के साथ साथ अगर हम बात करें यहां पर फिलीपींस जो फॉर्मली यहां पर अब एक्सेप्ट कर चुका है एक फिशरी सब्सिडीज एग्रीमेंट की अगर आ, बात की जाए, ठीक है, so that was that is again a instrument of acceptance जो यहां पर साइन कर लिया गया है। ठीक, and now the Philippines has deposited its instrument of acceptance for the agreement. Okay, so वो 27th ऑफ फरवरी को वो यहां पर जारी कर दिया गया था। ठीक, इसके साथ साथ the members of three environmental initiatives share plans for next phase of work at ministerial conference 13। Clear? तो यहां पर अगर हम बात करें so co sponsors of the three environmental initiatives at the WTO was presented on 27th। Okay, और यहां पर अब कदम उठाए जा रहे हैं कि प्लास्टिक पॉल्यूशन, एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, उसके साथ साथ fossil fuel subsidiary reforms, okay, उसके अलावा एक, एक एनालिटिकल वर्क वर्क स्पेस जो है उसे डेवलप करने के प्रति यहां पर कदम उठाए जा रहे हैं। ठीक, तो यहां पर डब्ल्यूटीओ के director general, deputy director general जो है उन्होंने इस प्रोग्रेस को काफी ज्यादा वेलकम किया। ठीक, और उन्होंने कहा कि हर प्रकार से कंक्रीट आउटकम हमें निकालना चाहिए, कंक्रीट आउटकम की ओर सभी मिनिस्टर्स को आगे बढ़ना चाहिए। ठीक, Moving forward, the WTA members working on fossil fuel subsidy reforms unveil plan to ramp up the efforts. Clear? तो यहां पर आप ये देख सकते हैं कि 48 WTO members who are participating in the fossil fuel subsidy reform initiative, they have presented a comprehensive plan on 27th of February. और अब उनका मानना है कि यहां पर जो फॉसिल फ्यूल सब्सिडीज है उनके प्रति रैशनलाइजेशन और जो एलिमिनेशन है हार्मफुल फॉसिल फ्यूल्स का उसकी तरफ कदम उठाने चाहिए, ठीक है। And this framework program will guide the efforts in 24 and 25 towards the next ministerial conference. तो क्योंकि ये हर डब्ल्यूटीओ की ministerial कॉन्फ्रेंसेस हर दो साल के बाद होती है, तो दो साल के लिए एक कंक्रीट फ्रेमवर्क अब यहां पर तैयार कर लिया गया है, ठीक। Next, the WTO members have seek convergence on fishery subsidies and agriculture at this ministerial conference. Okay, तो डब्ल्यूटीओ के जो मेंबर्स हैं उन्होंने बहुत एक्सटेंसिव डिस्कशन जो है, एंगेजिंग डिस्कशन जो थे यहां पर ऑर्गेनाइज किए गए कि किसी भी प्रकार से जो फिशरी सब्सिडीज और एग्रीकल्चर है उनके प्रति हम एक मीनिंगफुल सॉल्यूशन यहां पर निकाला जा सके, ठीक। Now the ministers participated in dedicated meetings on both issues, followed by convergence building sessions to seek bridge to the remaining gaps. Okay, इसके साथ साथ जो नए नए डिसिप्लिन्स की बात की जा रही है, डोमेस्टिक रेगुलेशंस की बात की जा रही है, plastic pollution, fossil fuel subsidy reforms, इन सभी को भी ध्यान में रखते हुए, मद्देनजर रखते हुए ये सब्सिडी फ्रेमवर्क को तैयार किया जाना अभी बाकी है। Okay, next moving forward, UAE gives two lakh forty thousand Swiss franc to support least developed countries participation. तो ये एक बहुत बड़ा डिसीजन यहां पर यूएई के द्वारा लिया गया, ठीक है। और यहां पर यूएई जो है, ठीक है, उन्होंने two lakh forty thousand Swiss franc जो है वो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को यहां पर दिए ताकि वो पार्टिसिपेट कर सकें। तो इनिशियली 26 से 29 फरवरी के बीच जो ऑर्गेनाइज की गई डब्ल्यूटीओ की ministerial conference, उसमें पार्टिसिपेशन हो सके। क्लियर? तो ये जो अमाउंट है, अब जो two lakh forty thousand Swiss franc है, okay, this amounts to almost 1 million dirhams. Okay, तो यहां पर जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज के वो पार्टिसिपेट कर सकें, उसके प्रति उन्होंने यहां पर सपोर्ट किया। इसके साथ साथ South Africa has now formally accepted agreement on fisheries subsidies. Okay, तो यहां पर आप ये देख सकते हैं कि ये भी एक बहुत बड़ा कदम जो है वो उठाया गया है, ठीक है। साउथ अफ्रीका ने भी अपना जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेप्टेंस है वो यहां पर दे दिया है, ठीक है। तो साउथ अफ्रीका के जो minister of trade and industry हैं उन्होंने डब्ल्यूटीओ डायरेक्टर जनरल को ये पेश कर दिया गया, ठीक है, और they are now formally accepting this agreement. Okay, Now, Ministerial Conference 13 ends with decisions on dispute reforms, development, commitment to continue ongoing talks. तो इनका ये कहना है कि ये जो डिस्कशंस हमारे हुए हैं, ठीक है, ये अभी रुकेंगे नहीं। Clear? Even though ministerial conference जो है वो कंक्लूड हो गई on second of March, okay, और उन्होंने यहां पर ministerial डिक्लेरेशन जो है वो एक्सेप्ट कर लिया। क्लियर? तो हर प्रकार से यहां पर जो फॉरवर्ड लुकिंग रिफॉर्म एजेंडा जो पेश किया जा रहा है ताकि एक रिन्यूड कमिटमेंट जो है वो दुनिया के सामने लाया जा सके, हर प्रकार से डिस्प्यूट सेटलमेंट जो है वो एफिशिएंट यहां पर बनाया जा सके और स्पेशल और डिफरेंशियल ट्रीटमेंट प्रोविजंस जो है लीस्ट डेवलपमेंट लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज के लिए वो भी लाए जा सके। क्लियर? इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि ऐसे सभी मुद्दे, ठीक है, जिनके ऊपर कोई एक अफेक्टिव डिसीजन नहीं लिया जा सका है, उनके ऊपर डिस्कशंस हमारे चलते रहेंगे। क्लियर? नेक्स्ट, अब क्या-क्या ऐसे मुद्दे हैं जिनके ऊपर जो एग्रीमेंट है वो ले लिया गया है, ठीक। तो यहां पर extension of e commerce moratorium, okay, now the members have agreed to extend the moratorium on custom duties for e-commerce transactions for an additional 2 years until the next ministerial conference. तो ये आ, एक काफी अच्छा कदम यहां पर उठाया गया है, ठीक है। तो ये जो डिसीजन है इसे इनिशियली india और साउथ अफ्रीका ने अपोज किया था, ठीक है, बट यूएई ने पर्सनली यहां पर india को परसुएड किया, ठीक है, और रिक्वेस्ट किया कि आप इसे सपोर्ट करें। अब ये जो मॉरेटोरियम है ये आखिर है क्या? सो, ये बेसिकली आप ये देख सकते हैं कि this declaration it prevents the WTO members from imposing custom duties on electronic transactions. Clear? तो जो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसमिशंस हैं, ठीक है, उनके ऊपर कोई भी कस्टम ड्यूटीज लगाने की रोक लगाता है, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि ये जो पॉलिसी है ये नहीं नहीं लाई गई है, ये पॉलिसी 1998 से है और हर बार एक ministerial conference में इसे रिन्यू करा दिया जाता है, ठीक। तो ये काफी प्रोमिनेंट डिसीजन है, बट अगर मेजर मुद्दों की बात करें, मेन मुद्दों की बात करें तो वो आज भी अनरिजॉल्व्ड है, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जिनके ऊपर कोई डिसीजन नहीं ले जा सका, they were agricultural and fishery subsidies, clear. तो यहां पर कोई मेजर प्रोग्रेस जो थी वो नेगोशिएशंस के बाद यहां पर नहीं निकल सकी, क्लियर। और यहां पर एक जो डेडलॉक है वो मेंबर्स के बीच में बना रहा, ठीक। तो बाकी जो यहां पर जी थर्टी थ्री कंट्रीज और india है इनके बीच में रहा, ठीक है। और यहां पर आप देख सकते हैं कि मेजर जो जैसे राइस एक्सपोर्ट कंट्रीज हैं थाईलैंड, इनके बीच में ये आ, काफी मुद्दे बने रहे जिनका ये मानना है कि भारत ने अभी भी जो अपनी पॉलिसीज रखी हैं, ठीक है, they are not allowing access to other countries, clear. तो एक बहुत ही ब्रॉडर एग्रीकल्चरल ट्रेड रिफॉर्म्स की यहां पर बात की जा रही है, ठीक है। इसके अलावा जो फिशरी सब्सिडीज हैं वो भी एक उनके ऊपर एक भी कंसेंसुअल जो डिसीजन है वो नहीं लिया जा सका। डिबेट्स जो है वो यहां पर कर रही हैं और स्पेशल ट्रीटमेंट यहां पर ये मांगा जा रहा है for small scale and artisan fishermens. Okay, next fishery subsidy specifics की अगर बात की जाए तो India has proposed for allowing developing countries to extend subsidies with exclusive economic zones. Okay, so तकरीबन जो 200 नॉटिकल माइल्स तक का इलाका है, ठीक है, वहां पर एक्सेस uh, की बात की जा रही है and that too not for just two three years, for next 25 years. Clear? तो इसके ऊपर भी कोई डिसीजन नहीं ले जा, जा सका। China led investment facilitation for development plan. Okay, तो यहां पर ये जो कॉन्फ्रेंस है ये एक ऐसा मुद्दा रहा जिसके ऊपर कंटिन्यूअस डिबेट देखी गई, ठीक है। और यहां पर india क्योंकि अपनी सॉवरेनिटी की चिंता करता है तो india ने ठोस रूप से इसका यहां पर अपोज किया। ओके, और india का यहां पर कहना है कि जो ग्लोबल ट्रेड सिस्टम है उसकी सॉवरेनिटी से हमें किसी भी प्रकार का खिलवाड़ नहीं करना चाहिए, ठीक है। साउथ अफ्रीका जो शुरुआत में इसे अपोज कर रहे थे उन्होंने अपना ऑपोजिशन वापस ले लिया, ठीक है, but overall this remain undecisive. Okay, finally अगर पॉइंट्स ऑफ डिस्कशन की हम लोग बात करें तो कुछ एडिशनल पॉइंट्स है यहां पर। तो एक परमानेंट पीस क्लॉज जो है उसकी बात की गई, ठीक है। india और बाकी जो जी थर्टी थ्री कंट्रीज हैं they have successfully defended the permanent peace clause, okay, which allows the countries to minimise subsidy levels for the stable crops, ठीक है। तो हर प्रकार से जो डब्ल्यूटीओ डिस्प्यूट्स हैं उन्हें अवॉइड करते हुए ये क्रूशियल डिसीजन लिया गया है, ठीक। Next is dispute settlement system. Okay, तो ये जो कॉन्फ्रेंस थी उन्होंने अपना जो कमिटमेंट रहा है कि एक fully functional dispute settlement system 2024 end तक क्रिएट हो जाएगा and effectively this will enhance the use of special and differential treatment. Okay, तो जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं उन्हें भी सपोर्टिव मैकेनिज्म, उनके लिए एक सपोर्टिव इकोसिस्टम जो है वो तैयार किया जाएगा। क्लियर? तो बाकी यहां पर बहुत खास डेडलाइंस तो नहीं दी गई, but it is it was again reiterated that it would be completed by 2024। Clear? तो ये आप लोग देख सकते हैं कि जो थर्टीन ministerial conference रही उसमें ऑनगोइंग चैलेंजेस जो थे उनका तो कोई ग्लोबल कंसेंसस यहां पर नहीं निकल सका, ठीक है, बट जो प्रायोरिटीज हैं उन्हें बहुत अच्छे तरीके से ईयर मार्क कर दिया गया था। Clear? So these were uh, the highlights of the 13th ministerial conference that concluded on uh, 2nd of March in Abu Dhabi. ऐसी ही और इंपॉर्टेंट जानकारी लेते रहने के लिए इस यूट्यूब चैनल को, हमारे Embibe Achieve Defence YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको सभी अपडेट्स टाइमली मिलती रहे। इसके साथ साथ upcoming CDS, NDA, AFCAT exam, UPSC, CAPF exam और एसएसबी इंटरव्यूज की तैयारी के लिए हमारे साथ जुड़िए।
सभी टीचर्स का जो एक्सटेंसिव एक्सपीरियंस है उसका फायदा उठाइए और अपनी प्रिपरेशन को एक नई दिशा, नया लेवल पर लेकर जाइए। ओके, सो आई होप आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Please do share it with your friends. Okay, so will see you all in the next session. जय हिंद।
Keep imbibing. We believe in you.